हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Ankitaacademy किचन में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं मिक्स वेज की सब्ज़ी, बिल्कुल हलवाई स्टाइल में। आज हलवाई अंकल ही बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ ले लिया एक लोहे की कढ़ाई और इसमें हमने डाल दिया आधा से एक लीटर सरसों का तेल। फ्रेंड्स, मैं वीडियो बनाने में थोड़ा सा लेट हूँ, वो इसलिए क्योंकि यहाँ जो सब्ज़ी फ्राई हुई है वो मैं आप लोगों को दिखा नहीं पाई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये सारी सब्जियाँ हैं जो फ्राई करके अंकल ने पहले ही एक डले में, इस तरीके की डलिया में रखा हुआ है। ये आलू है, सब्जियाँ एक तरफ हैं और आलू को अलग वो फ्राई किया गया था। तो इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल था वो जिससे निकल जाए। तेल हमारा हो गया है अच्छे से गर्म और अब इसमें डाल दिया गया है सौ से डेढ़ सौ ग्राम लगभग जीरा। जीरा भी भुन रहा है और अब हमने जो खड़े गरम मसाले हैं उसको एक बार पहले पानी में भिगोएंगे, उसके बाद ही डालेंगे। इसके साथ ही यहाँ पे पचास ग्राम के समथिंग सौंफ डाला गया है फ्रेंड्स। और ये सारे जो गरम मसाले, जो खड़े तेज पत्ता, पान पत्ते वगैरह जो भी होते हैं, उन सभी को पहले अंकल पानी में भिगोएंगे, उसके बाद ही तेल में डाला जाएगा कुछ इस तरीके से। डायरेक्ट उनको सूखा जो मसाले होते हैं खड़े, उनको डायरेक्ट नहीं डाला जाएगा। सभी चीज़ों को हम करेंगे अच्छे से मिक्स। मैं आपको पास से जूम करके दिखा रही हूँ कैमरा, ये देखिए फ्रेंड्स। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस करें। तो अब इसमें डाल दी है कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सा पानी सब्जी का अच्छा सा कलर देने के लिए। तो यहाँ लगभग आधे के जी आधा के जी लगभग कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया गया है। सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ में यहाँ थोड़ा सा पानी झोल डाला गया है फ्रेंड्स, जो भी हमारे मसाले हैं वो तेल में जले ना, क्योंकि फ्लेम जो है वो हाई है। और अब इसमें डाल दिया गया है आधा के जी पिसा हुआ धनिया पाउडर। बाज़ार के रेडीमेड मसाले यूज़ किए गए हैं। और यहाँ पे जो मसाले की क्वांटिटी है वो थिक हो रही है, इसलिए इसमें थोड़ा सा पानी भी इस्तेमाल किया गया है। मसालों को अच्छे से मिक्स कर रहे हैं जिससे जो कोई भी लम्स ना रहे। यहाँ पे एक जग जो पानी यानी कि एक लीटर का पानी का इस्तेमाल और किया गया है। वीडियो पसंद आए तो please like share and comment करना ना भूलें। और अब इसमें डाला गया है ढाई सौ ग्राम हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर को भी अच्छे से करेंगे मिक्स, उसको भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप जैसा कि देख सकते हैं मसाले की जो क्वांटिटी है वो थोड़ी सी थिक होना शुरू हो गई है। और अभी इसमें डाल दिया गया है लगभग सौ से डेढ़ सौ ग्राम पिसा हुआ अमचूर पाउडर, चाट मसाला। इन सभी चीज़ों को अच्छे से डालने के बाद एक बार फिर से करेंगे हम इस स्टेज पे इसको मिक्स। और अब इसमें डाल दिया गया है लगभग सौ ग्राम कस्तूरी मेथी, जो हमारी सब्जी में अच्छी सी स्मेल के साथ बहुत ही बढ़िया टेस्ट लाएगा। उसको भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है।
और अब इसमें डाल दिया गया है इसमें ढाई ढाई सौ ग्राम के समथिंग नमक। टाटा साल्ट नमक का इस्तेमाल किया गया है फ्रेंड्स। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। और अब इसमें आधा लीटर पानी का इस्तेमाल और किया गया है। और जब भी आप इस तरीके की सब्ज़ी बनाते हैं तो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट कि हम जिस कलछा का इस्तेमाल करते हैं वो थोड़ा सा अच्छे उस क्वालिटी का लें। और अभी इसमें जो थोड़ा सा एमडीएच का sabji का वो मसाला आता है वो इसको ऐड किया गया है। यहाँ पर थोड़ा सा कस्तूरी मेथी का इस्तेमाल और किया जा रहा है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते रहना है, नीचे से ऊपर की तरफ चलाना है। थोड़ा सा पानी जो और बचा हुआ था वो भी इसमें ऐड कर दिया गया है। अब इसमें इस्तेमाल किया गया है जो गोल्डी का किंग मसाला आता है, मसाला आ, किचन मसाला, उसको इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पे लगभग सौ ग्राम का पैकेट था। और उसके बाद हम इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अभी इसमें सौ ग्राम अमचूर पाउडर का इस्तेमाल किया गया हुआ है। उसको मिक्स करने के बाद उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। मसाले को अच्छे से पकाना ऊपर से नीचे की तरफ, जिससे जो मसाला है वो बिल्कुल भी लगे ना। आप मसाले की क्वांटिटी देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इसी तरीके से आपको मेरे चैनल पे अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने को मिलेंगी। तो अभी इसमें आधा लीटर पानी का इस्तेमाल और किया गया है। और अब इसमें लास्ट में डल रहा है घर का पिसा हुआ गरम मसाला। इसकी खुशबू बहुत ही यम्मी आ रही है फ्रेंड्स। और इसको भी मिक्स कर लेने के बाद फाइनली सभी मसाले अच्छे से हो गए हैं मिक्स। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसको शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगती है। तो मसाले में खदक आनी शुरू हो गई है और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं फ्राई किए हुए आलू। उसको हमें अच्छे से मिक्स करना है। लंबे लंबे स्लाइसेस में जब हम लोग मिक्स की सब्ज़ी बनाई जाती है तो आलू के जो बड़े बड़े स्लाइसेस होते हैं उस तरीके से इसको कट करने के बाद हमें इसको फ्राई करना होता है। और अभी जो बाकी की सब्जियां हैं, गाजर, पत्ता गोभी, मूली, फूल गोभी, शिमला मिर्च और हमारी सीम, सभी चीज़ों को फ्राई करके यहाँ रखा हुआ था डले में, जिससे जिसका जो एक्स्ट्रा ऑयल था वो निकल चुका है। मैं आपको दिखा सकती हूँ साइड में। और सभी सब्जियों को अच्छे से इसमें मिक्स करना है। आप देख सकते हैं कि इसकी जो क्वांटिटी है वो बहुत ज़्यादा है, बट अंकल के आप मिलाने का तरीका देख रहे हैं कि इसको ऊपर से नीचे की साइड मिलाया जा रहा है और फिर नीचे से ऊपर की तरफ। और अब इसमें जो कटा हुआ हरा धनिया है वो भी साथ में ऐड कर दिया गया है। अगर आप भी मिक्स सब्जी बनाना चाह रहे हैं तो प्लीज़ एक बार इस रेसिपी को ज़रूर देखें और इसी मेथड से आप लोग भी ज़रूर बनाएं। यकीन मानिए बहुत ही लाजवाब और टेस्टी सब्जी बनती है फ्रेंड्स।
आई होप आप सभी को मेरी वीडियो पसंद आ रही होगी। अगर आप सभी इसी तरीके से वीडियोस पसंद करते हैं तो प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो ये देखिए मसाला जो है अच्छे से मिक्स हो गया सब्ज़ी के साथ। बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी है। मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। यम्मी। तो फाइनली हमारी जो सब्ज़ी है वो बनकर अब बिल्कुल रेडी हो गई है। इस स्टेज पे इसको बिल्कुल भी बंद ध्यान नहीं, मतलब इसको बिल्कुल भी एक मिनट के लिए नहीं छोड़ना है। अगर आप इस तरीके से सब्ज़ी को छोड़ देते हैं तो जो हमारी कढ़ैया है वो बहुत गर्म है इस समय और फ्लेम भी हाई है, ये नीचे से जल सकती है। तो इस समय इसको कंटिन्यू मिलाते हुए रहना है। फाइनली जो मसाले हैं सब्ज़ी के साथ अच्छे से हो गए हैं मिक्स। और इस स्टेज पर हमने जो है फ्लेम को कर दिया है बंद। और साइड से आप देखेंगे कि अंकल ने अभी थोड़ा सा पानी और ऐड किया गया है। और अभी हमने जो फ्लेम है वो फिर से ऑन कर दिया है और सब्ज़ी को अब कर रहे हैं अच्छे से मिक्स। यहाँ अंकल किसी और से बात कर रहे हैं, उनकी एक्स्ट्रा बुकिंग आ रही है और अंकल के पास बुकिंग इतनी ज़्यादा आ रही है कि अंकल इस समय खाना बनाने नहीं जा सकते क्योंकि अंकल के हाथ में इतना स्वाद है। अंकल मना किए जा रहे हैं और सामने से उनको ऑफ़र दिए जा रहे हैं। तो अगर आप लोग भी अपनी बुकिंग को इसी चीज़ की करना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कांटेक्ट में ज़रूर बताएँ, मुझे कमेंट करके बताएँ। फाइनली सब्ज़ी बनकर हो गई हमारी बिल्कुल रेडी। और अब इस स्टेज पे जो हम सब्ज़ी है वो लोहे की कढ़ाई से खाली करके इस भगोने में ट्रांसफ़र कर लेंगे। I hope you like my video. अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको शेयर और सब शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये देखिए हमारी मिक्स वेज सब्जी बनकर रेडी हो गई है।